देखिए, हमने बहुत सोच समझ करके जो अभिभावकों की और प्राइवेट स्कूलों की सबकी बात को ध्यान से सुनते हुए फैसला किया था। इसलिए इसमें गुंजाइश कम थी चेंज होने की, क्योंकि हमने बहुत क्लियर कहा कि जब स्कूलें लगेंगी तब जितना पाठ्यक्रम आप लोग कराओगे उतनी फीस आप tuition fees का उतना प्रतिशत ले सकोगे। और अगर ऑनलाइन एजुकेशन आप लोग दे रहे हो तो आप अभिभावक को बताओगे कि भाई ये ऑनलाइन एजुकेशन हमारा ये मॉड्यूल है, ये ये चीज़ें हम बिल्डिंग कैपेसिटी के लिए देंगे और इतनी फीस होगी, वो फीस आप ले लीजिए। लेकिन आ, कुछ प्राइवेट स्कूल ये चाहते थे कि हमको पूरी tuition fees पूरी मिल जाए साल की और फिर हम ऑनलाइन के नाम से उस फीस को जमा कर लें। तो मैं समझता हूँ ये न्याय नहीं है। न्याय यही है कि अगर कोई स्कूल ऑनलाइन एजुकेशन देता है तो वो अपनी बात बता दे कि मुझे इतने फीस मैंने निर्धारित की है, ये आप अगर आप सुविधा हमसे लेते हैं तो ये पैसे दे दीजिए, वो पैसे लेने में देने में कोई दिक्कत नहीं है। और जब सबके सब पूरे प्रदेश के बच्चे जब स्कूलों में जाएंगे और जितना पाठ्यक्रम पढ़ेंगे उतनी फीस उनको मिलेगी और उनको देनी पड़ेगी। तो मैं समझता हूँ ये न्यायोचित हमारा निर्णय था और उसके ऊपर माननीय उच्च न्यायालय ने मोहर लगाई है, तो मैं स्वागत करता हूँ और मैं अपील करता हूँ तमाम प्राइवेट स्कूल एसोसिएशनों से, स्कूल वालों से कि आप इस कोरोना काल में सहयोग कीजिए सरकार का। और वो अभिभावक जो क्लास एक से लेकर बारह तक आपको कुछ न कुछ देता है और आप उसको अच्छी क्वालिटी की एजुकेशन देते हैं, तो आपका संबंध तो माता पिता का बच्चे से संबंध है, वैसा का वैसा गुरु का संबंध है। तो आप उस संबंधों को भी ध्यान में रखिए कि बच्चे का भविष्य भी नहीं बिगड़े, आपका भी काम चलता रहे। इसलिए आप अगर एक्स्ट्रा ऑनलाइन एजुकेशन कोई चीज़ आप दे रहे हैं तो वो आप उसको बता करके उसकी फ़ीस ले लीजिए, अन्यथा जब पाठ्यक्रम आएगा और स्कूलें चलेंगी तब आप जितना पाठ्यक्रम होगा उतनी फ़ीस आप ले सकते हैं।